Hello guys, welcome to Achieve IAS. My name is Ayush Mithi. इस वीडियो में हम बात करेंगे, इस पॉडकास्ट में हम बात करेंगे Space Situational Awareness के बारे में। साथ ही साथ ये क्या होता है और इंडिया और यूएस का स्पेस कोऑपरेशन किस तरीके से एक्सपेंड हो रहा है। हाल ही में two plus two strategic dialogue हुआ इंडिया और यूएस के डिफेंस और फॉरेन मिनिस्टर्स के बीच में, तो ज़रूरी हो जाता है कि हम इन दोनों के स्पेस कोऑपरेशन के बारे में भी बात करें। अब जो जॉइंट स्टेटमेंट निकल के आया है वो बहुत रिमार्केबल और सिग्निफिकेंट है, क्योंकि कभी ऐसा हुआ नहीं है, या फिर आप मान लो ऐसे स्टेटमेंट से कभी स्पेस कोऑपरेशन की कभी बात इतनी हुई नहीं है प्रोमिनेंटली। लेकिन इस बार का जो जॉइंट स्टेटमेंट था उसमें एग्रीमेंट भी हुआ कि हम स्पेस डोमेन के अंदर कोऑपरेशन स्टार्ट कर देंगे। अब ये जो स्पेस डोमेन के अंदर जो कोऑपरेशन करेंगे, ये एक पार्टिकुलर फील्ड की बात करें तो वो है Space Situational Awareness, जिस पे हम ये वीडियो बनाने जा रहे हैं। Space Situational Awareness क्या होती है? Space Situational Awareness की जो इम्पोर्टेंस है बहुत ज़्यादा है, क्योंकि safe, secure, sustainable use outer space का हो, इसके लिए Space Situational Awareness की इम्पोर्टेंस बढ़ती जा रही है। कुछ नहीं है, Space Situational Awareness का मतलब आपको इसके नाम से पता चल रहा होगा, Space Situational Awareness, स्पेस की जो सिचुएशन है, जो स्थिति है, उसके बारे में जागरूकता, अवेयरनेस रहे। जैसे इंपॉर्टेंट स्पेस बनता जा रहा है, इट इज़ ऑल्सो क्राउडेड, भीड़ भी होती जा रही है, कंजेस्टेड भी होता जा रहा है। आप मानोगे नहीं, करीब अस्सी कंट्री ऐसी हैं जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इस डोमेन में एक्टिव है। सैटेलाइट्स पे सैटेलाइट्स भेजी जा रही है। और मैं अगर प्राइवेट कंपनी की बात कर लूँ, स्पेस एक्स की बात कर लो यूएसए की, तो उन्होंने तो ऐसे ऐसे प्लान लॉन्च किया है कि थाउजेंड्स ऑफ सैटेलाइट्स लॉन्च करने वाले हों, एक कॉन्स्टलेशन बनाने जा रहे हैं स्पेस में, ताकि अब ऑब्जेक्टिव उनका बिल्कुल साफ है कि गरीब जो देश हैं, पुअर जो कंट्रीज़ हैं, उनको इंटरनेट बिल्कुल सस्ते दाम पर मिलेगा। पर देखना ये है कि इतने ज़्यादा जो थाउजेंड्स ऑफ सैटेलाइट्स आप भेज रहे हो, क्या इससे स्पेस ट्रैफिक मैनेजमेंट हो सकता है? बहुत ज़्यादा मुश्किल ये होने जा रहा है, क्योंकि देखो सबसे पहली बात तो क्या है कि इतना सारा जो ट्रैफिक होगा, इसमें अपने एनिमी की सैटेलाइट कौन सी है, फिर उसको ट्रैक करना। अभी मैं बताऊंगा आपको क्यों ये इंपॉर्टेंट है। और space debris का खतरा बढ़ता जाता है। तो पहला स्टेप जो है Space Situational Awareness के डोमेन में जो इंडिया और यूएस कदम उठाने जा रहे हैं, पहला तो ये कि स्पेस इन्वायरमेंट के बारे में अवेयरनेस हम फैलाएंगे। सिंपली अवेयरनेस मतलब स्पेस इन्वायरमेंट कैसा है, अभी कितनी सैटेलाइट्स हैं, और हर मतलब धीरे धीरे हम फिर डिटेल में आते जाएंगे। जैसे सेफ्टी ऑफ स्पेस की बात करेंगे, और फिर हम देखेंगे कि इस कौन सी सैटेलाइट से collision हो सकता है आपस में, संभावनाएं क्या हैं, स्पेस वेदर की बात करेंगे, नेचुरल फिनोमिनन की बात करेंगे। अब वैसे तो देखो ऐसा है कि यूएस ने तो ये काबिलियत, ये कैपेसिटी पहले से डेवलप कर ली है। वो तो ये देख सकते हैं कि स्पेस इन्वायरमेंट की क्लियर पिक्चर है, यूएस के पास तो स्पेस इन्वायरमेंट की क्लियर पिक्चर है, और ये भी देख सकते हैं कौन से स्पेस असेट्स डेंजर में, नेचुरल हजार्ड से या इंटेंशनल थ्रेट से, या तो इंटेंशनली जैसे चाइना ने उनकी सैटेलाइट्स पर अटैक कर दिया तो यूएसए को पता है कि ऐसा हो सकता है और थ्रेट को पहचान जाते हैं। या नेचुरली मान लो कोई एस्टेरॉइड भिड़ गया, या मान लो कोई, अ, अ, कोई, अ, अ, अनइंटेंशनली कोई सैटेलाइट्स उनकी उनमें जो है, अ, अ, अटैक हो गया, उसमें, अ, जो है, अ, वो collision हो गया, तो ये चीज़ें भी यूएस समझने में काबिल है। और हम डाटा भी मिलके कलेक्ट करेंगे रॉकेट बॉडीज़ के बारे में, space debris के बारे में, और किस तरीके से स्पेस ऑब्जेक्ट्स की री एंट्री हो सकती है एटमॉस्फेयर में, spacecraft की थ्रीट्स क्या हो सकते हैं, सैटेलाइट्स को क्या क्या थ्रीट्स अभी, तो हम मॉनिटर, अंडरस्टैंड और प्रेडिक्ट करेंगे फिजिकल स्पेस एनवायरनमेंट को। तो यूएस तो इस काबिलियत को बहुत पहले से विकसित कर चुका है। Now there are good reasons for India and the US to develop a collaborative mechanism to start sharing S S A data. हम सब मिलके, हम दोनों मिलके सिग्निफिकेंट इन्वेस्टमेंट भी करते हैं स्पेस में। हमारी जो स्पेस है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस भी हो गया पिछले कुछ सालों में, चाहे हमारी, अ, मिलिट्री भी डिपेंडेंट है, सोसाइटी भी डिपेंडेंट है। सोसाइटी कैसे? अभी हम जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स लॉन्च करते हैं जैसे, अ, इनसेट वगैरह, और जो मतलब कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स आपको कैसे बताऊँ मुझे याद नहीं आ रहा, अ, तो वो कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स हमारे सिविल मशीनरी में मदद करती है। और मिलिट्री सैटेलाइट्स आपने, अ, देखा होगा, तो वो भी हमको नेविगेशन में काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। तो इनमें से अगर किसी का डिसरप्शन होता है किसी भी सैटेलाइट का, that will result not only in social and economic disruption but interference in the effectiveness of their militaries as well. हम सामने वाली एनिमी कंट्री के क्राइसिस को नाकाम नहीं कर पाएंगे। हो सकता है मान लो चाइना ने कल अटैक कर दिया और हमको information लेनी है लद्दाख में कि हमारे जो सैनिक हैं, हमारे जो जवान हैं वो कहाँ हैं और उनके कहाँ हैं। अब मान लो चाइना ने उसी इंटेंशनली किसी मिसाइल से उस सैटेलाइट को अटैक कर दिया जो हमें पूरी नेविगेशन information दे रहा है, तो हम क्या करेंगे? सोचने वाली बात ये है, भले ही आप सब लोगों के दिमाग में या न्यूज़ चैनल पे ये नहीं आई हो, लेकिन पोटेंशियल थ्रेट ये है, साइबर सिक्योरिटी से भी बड़ा ये खतरा है। अ, तो इसमें हम देखेंगे किस तरीके से थ्रेट्स हैं हमारे स्पेस एसेट्स को, डाटा लेंगे, कलेक्ट करेंगे, फिर उसको एक्शनेबल information में बदलेंगे। आपने, आप ये फोटो भी देख रहे होंगे कि डाटा लेंगे पहले, फिर उसको अच्छे तरीके से, अ, अ, प्रोसेस करेंगे, फिर एक्शनेबल information में बदलेंगे। यानी हम देखेंगे कि अब क्या किया जा सकता है। मान लो इस सैटेलाइट पे खतरा है तो आप क्या कर सकते हैं। तो अभी हमने ए, ए, ये एंटी सैटेलाइट मिसाइल लॉन्च की, अभी मिशन शक्ति हमारा आपने देखा होगा, उसमें हम मिसाइल के ज़रिए एक सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय करने में कामयाब हुए, उसकी मैं बात करूंगा। तो वो इसीलिए किया गया था, मज़ा नहीं आ रहा था हमको, चलो मज़ा आएगा आ, तो जो है तालियां बजाएंगे देख के कैसे सैटेलाइट डिस्ट्रॉय होती है, नहीं, वो वजह थी उसकी कि हमने मिसाइल से इंटरनेशनली सैटेलाइट डिस्ट्रॉय करके बताया। एथिकली ये सही नहीं है, पर हमको इस फील्ड में कदम उठाना ही पड़ेगा। और फिर अगर मैं इंडिया और यूएस की बात करूं तो इंडिया तो फाइव डिकेड से स्पेस बिजनेस में और यू यूएसए भी काफ़ी पहले से हैं, लेकिन Space Situational Awareness में हमारी इतनी कैपेबिलिटी नहीं है। ऐसा नहीं है कि चाइना और जापान भी बहुत आगे बढ़ गए, इनकी भी इतनी नहीं है, एक्सटेंसिव कैपेबिलिटीज़ इनकी भी नहीं है, लेकिन यूएस तो जो है ये सबसे लार्जेस्ट नेटवर्क है इसके पास, उसको कहते हैं space surveillance network. Space surveillance network मतलब यह है कि अब तक दुनिया में सब यही कंट्री है जिसके पास कॉम्प्रहेंसिव कवरेज है पूरी स्पेस की। हाँ, बस ये थोड़ा नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में सही चलता है, साउदर्न हेमिस्फेयर में थोड़ा वीक है। और यूएस के बाद फिर रशिया के पास है, उसके पास सेकंड लार्जेस्ट नेटवर्क है यूएस के बारे में, और साउदर्न हेमिस्फेयर का भी बेटर कवरेज है। और फिर ईयू के पास भी थोड़ा बहुत है। तो इंडिया का स्पेस प्रोग्राम इस स्कोप में बढ़ रहा है, हम पीछे नहीं हुए हैं किसी से, हम आगे बढ़ रहे हैं। और now with the cooperation of US we can achieve further new heights. India civil space organisation की मैं बात करूं, कौन है? ISRO. ISRO ने बेहतरीन कदम उठाया इस फील्ड में, एक dedicated space situational awareness department establish कर दिया। अगर अब तक कोई डिपार्टमेंट नहीं था तो कोई इंटरेस्ट भी नहीं था, इस फील्ड में इंटरेस्ट नहीं था तो हम और कंट्रीज के साथ कोलेबरेट भी नहीं कर सकते थे इस फील्ड में। तो यूएसए, जापान अब डेडिकेटेड हमारे इंटरेस्ट को देखते हुए इंडिया के साथ काम करने पर उतारू है। Now they are keen to work with India on space situational awareness domain. Until now अब तक कोई डिपार्टमेंट नहीं था, तो ISRO अमेरिका की North America aerospace defence command पर रिलाई करता था, लिमिटेड डाटा यूएसए से मिल जाता था, ट्रैक कर लेते थे space debris थोड़ा बहुत कि ठीक है थोड़ा खतरा तो नहीं है, लेकिन ये इनसफिशिएंट था क्योंकि यूएसए हमको पहली बात तो पूरा डाटा नहीं देता था, दूसरा बात रियल टाइम डाटा भी नहीं देता था। What is mean by real time data? आपको लैग हो सकता है टाइम डाटा को एनालाइज करने में, आपको लगेगा कि ठीक है एक सेकंड बाद अटैक होने वाला है, लेकिन पता चला कि ये तो हो चुका। तो जो लैग है, टाइम लैग है सिचुएशन को एनालाइज करने में, वो ज़्यादा हो सकता है क्योंकि फुल डाटा आता नहीं है और वो भी रियल टाइम नहीं होता है, क्योंकि इंडिया अब तक नोराड का पार्ट नहीं था। लेकिन अब आ, इंडिया को अच्छा खासा डाटा मिल सकता है। ऐसा नहीं है कि यूएसए ISRO के साथ ही मिलके इस चीज़ को कर रहा है और किसी का तो इंटरेस्ट नहीं, बहुत सारी कंट्रीज़ को, एलिस को वो ये information देता रहता है। हम ये तक देख सकते हैं, बेसिकली मैं जिस चीज़ की बात करता हूँ वो है two line element data set. Two line element data set ये रियल टाइम डाटा होता है, मतलब ना इसमें ना बिल्कुल इस अर्थ में कौन सा स्पेस ऑब्जेक्ट अर्थ के पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम में कहाँ ऑर्बिट कर रहा है, एटमॉस्फेयर में कहाँ ऑर्बिट कर रहा है वो अर्थ को, अर्थ को ऑर्बिट करने में किस पर्टिकुलर पॉइंट इन टाइम में किस जगह पे, बिल्कुल एक्यूरेट डाटा यहाँ पे मिलता है। अब तक तो हमको मिलता नहीं था, तो काफ़ी लिमिटेशंस थी हमको इस डाटा को एक्यूरेसी में, प्रिसीजन में, लेकिन अब जो हमको काफ़ी मदद मिल जाएगा। और हमको काफ़ी डिले होता था ना ट्रैक करने में ऑब्जेक्ट्स को, अटैक हो जाए कब सैटेलाइट्स पे पता ही नहीं चला और पता चले कि डाटा रियल टाइम ही नहीं था। तो अब रियल टाइम डाटा से काफ़ी मदद मिलेगी हमको। आप इस चीज़ को समझ सकते हैं कि हमने 2019 में इतने कंट्रीज़ के क्रिटिसिज्म के बाद भी एंटी सैटेलाइट टेस्ट किया। एंटी सैटेलाइट टेस्ट करने पे बहुत सारी कंट्रीज ने क्रिटिसाइज भी किया, लेकिन ज़रूरत थी हमें। और यही नहीं, इसके बाद हमने ISRO का, मैंने बताया आपको, डेडिकेटेड डिपार्टमेंट लॉन्च किया, तो space situational awareness and management directorate भी लॉन्च किया ISRO हेडक्वार्टर में। बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप था ये space situational awareness and management directorate. यानी हम अब इस दिशा में कदम उठा रहे हैं कि हाँ, कोई हमारी सैटेलाइट्स को नुकसान ना पहुंचाए और ज़रूरत पड़े तो हम दूसरों की सैटेलाइट्स को नुकसान पहुंचाने में कैपेबल रहे। प्योर प्योर हमारी ऐसी इंटेंशन नहीं है कि हम बिल्कुल ख़त्म ही कर दें कॉन्स्टलेशन को, सैटेलाइट्स को एक बार में, लेकिन यह है कि हम अपनी तो बचा सकें। हमने खुद की dedicated S S A capability, situation, अब मैं सिचुएशन Space Situational Awareness को एस एस ए बोलूँगा, एस एस ए कैपेबिलिटीज़ को एस्टेब्लिश किया। क्यों? पहली बात तो सैटेलाइट्स में हमारी जो अचीवमेंट्स हैं, हम धड़ाधड़ सैटेलाइट्स लॉन्च करते जा रहे हैं, काउंटर स्पेस कैपेबिलिटीज़ भी हम लॉन्च करते जा रहे हैं। अच्छा, मैं आपको फिर मिशन शक्ति के बारे में थोड़ा बता ही देता हूँ, मज़ा आएगा आपको। देखो क्या है, बेसिकली मिशन शक्ति जो हुआ था, ये आ, इंडिया ने अपना आ, जो है एक सैटेलाइट को, अपनी ही सैटेलाइट को शूट किया था लोअर अर्थ ऑर्बिट में, और इंडिया फोर्थ कंट्री बन गया था यूएस रशिया चाइना के बाद कि ऐसी कैपेबिलिटी है स्पेस वारफेयर की। स्पेस वारफेयर समझ रहे हो ना, कल कोई स्पेस में लड़ाई हो जाए तो हम किसी सामने वाले की सैटेलाइट्स को डिस्ट्रॉय तो कर सकते हैं ना। तो चार कंट्री के पास अब तक ये हुई है, US Russia China, now we are the fourth. Mission Shakti कहते हैं इसको, जिसमें हमने एंटी सैटेलाइट वीपन बनाने की कोशिश की और हमने सक्सेसफुली भी सैटेलाइट्स को डिस्ट्रॉय कर लिया। डीआरडीओ और ISRO ने मिलकर ये किया था। हमको एक पावर मिल गई।
प्योर मिलिट्री और स्ट्रेटेजिक पर्पस से। कैपेबिलिटीज़ हमारे अंदर है कि हम डायरेक्ट अटैक भी कर सकते हैं, एयर से, सी से या लैंड बेस्ड भी हम किसी भी सैटेलाइट्स को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। सैटेलाइट्स की इंपॉर्टेंस वैसे भी बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। मैंने आपको बताया चाहे सिविल हो चाहे डिफेंस इंफ्रास्ट्रक्चर हो, और बहुत सारी एप्लीकेशंस आज के टाइम पे, पे डिपेंडेंट है। Banking, communication, broadcasting, stock market, weather, disaster management, land, ocean, military application. अगर सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय कर देता है कोई एनिमी नेशन हमारी, तो इन सभी एप्लीकेशन का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। और हमारा देखो, हम भी सामने वाली अगर एनईपी के सैटेलाइट में अटैक कर दें तो इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिपल हो जाएगा और बहुत सारे थ्रीट्स जो हैं, हाँ ह्यूमन लाइफ को भी थ्रीट्स आ सकते हैं। नेविगेशन सिस्टम बिगड़ गया तो ठीक है, मिलिट्री को दिक्कत आ सकती है। तो आउटर स्पेस बहुत एक बड़ा आप कह सकते हो वारफेयर का एरिया बनता जा रहा है। और ये तो मान लो अभी अगर मैं टेररिस्ट की बात कर लूँ तो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की, नॉन स्टेट एक्टर्स की बात कर लूँ तो स्टेट एक्टर्स मतलब कोई सॉवरेन जो कंट्रीज होती हैं, सॉवरेन जो गवर्नमेंट्स है, नॉन स्टेट एक्टर्स मतलब टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हो गया, है ना। तो इनसे भी खतरा बढ़ता जा रहा है। तो एसेट का जब हमने टेस्ट किया एंटी सैटेलाइट का, तो बहुत बड़ा अचीवमेंट था। और आप इस आसान नहीं है इतना कि एक मिसाइल से सैटेलाइट को जो है आप डिस्ट्रॉय कर दो। ये ऐसी पहली बात तो इसे समझो ना, हम चौथी कंट्री है पूरी दुनिया में ऐसी करने वाली। अगर इतना आसान होता तो हर कोई कर लेता ना। दूसरी बात ये ऐसा है कि एक बुलेट से आप दूसरी बुलेट को अटैक कर रहे हो, एक बुलेट से दूसरी बुलेट को डिस्ट्रॉय कर रहे हो। ये इतना जो है आपको स्पेसिफिक कैपेबिलिटी चाहिए और बहुत ज़्यादा आपको इसमें प्रिडिक्टेबल पाथ आपको दे, देखना पड़ता है, क्योंकि सैटेलाइट जो है बहुत अमेजिंग स्पीड से घूमती रहती है, ऑर्बिट करती रहती है, और इस सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय करने वाला बहुत बड़ा माइलस्टोन होता है। तो इससे हम जो है एक आइडिया भी लगा सकते हैं कि किस तरीके से एनिमी नेशन की नेविगेशन पावर को कंप्लीटली डिस्ट्रॉय भी कर सकते हैं। हालांकि हम ऐसा नहीं कर सकते हैं कि एक एक सेटल एक को सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय कर दिया तो पूरा नेविगेशन ही बिगड़ गया उसका, नहीं, वो दूसरी सैटेलाइट भी इस्तेमाल कर सकता है। हो सकता है वो किसी और कंट्री जैसे चाइना अपनी कोई एली पाकिस्तान की सैटेलाइट का इस्तेमाल कर ले, है ना। तो लेकिन एक हद तक हम उसको नुकसान पहुंचा सकते हैं। अब अगर मैं इसकी चैलेंजेस की बात करूं तो एंटी सेट जो मिसाइल हुआ तो उसके चैलेंजेस ये थे कि देखो, मैंने कहा कि अभी हो सकता है चाइना पाकिस्तान की सैटेलाइट का इस्तेमाल कर ले। दूसरी बात, आउटर स्पेस ट्रीटी थी 1967 की, उसमें यह कहा था कि आप अर्थ में ऐसे ऑब्जेक्ट नहीं डालोगे अर्थ के ऑर्बिट में जो न्यूक्लियर वीपन लेके चलेगा या वीपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन लेके चलेगा। पहली बात तो हमने इस ट्रीटी को बनाए रखा, प्रोहिबिट। वैसे हमने इस ट्रीटी को वॉयलेट नहीं किया क्योंकि हमने कोई एक्सप्लोजिव नहीं रखा था उस मिसाइल के अंदर। हमने मिसाइल को इतनी तेज वेलोसिटी से भेजा था, कोई एक्सप्लोजिव कोई बम नहीं था उसके अंदर कि सीधे जाके वो स्पीड की वजह से सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय कर दिया, जो एनर्जी आई। हमने कोई न्यूक्लियर वीपन नहीं रखा, कोई बम नहीं रखा, कोई एक्सप्लोजिव नहीं रखा ताकि वो वहाँ जाके उस बम एक्सप्लोजिव को हम छोड़ दे और वो ब्लास्ट हो जाए। हमने सीधे सीधे एनर्जी की वजह से अटैक करा दिया। तो कुछ कुछ चैलेंजेस आपके यहाँ थी। सबसे बड़ा चैलेंजेस space debris का। इतनी अच्छा, आपको पता है जो मिसाइल हमने डिस्ट्रॉय की थी उसके 45 टुकड़े आए थे। थोड़े टाइम में ये अर्थ पे ही वापस आ जाते हैं, स्पेस में नहीं रहते हैं, अर्थ पे ही आते हैं और डिके आके अर्थ के अर्थ पे आ, आ जाते हैं और फिर जो सैटेलाइट्स होती हैं उन पे नुकसान ये पहुंचा सकते हैं जो सैटेलाइट्स लॉन्च होने जा रही हैं। जैसे यूएसए ने बहुत क्रिटिसिज्म किया था कि इंटरनेशनल, नासा ने किया था कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को बहुत नुकसान पहुंचेगा आपके इस मिसाइल से, इस अटैक से, लेकिन वो जो भी हो वो बात होती रहती है। और इससे एक और है कि फिर और कंट्री से रेस में कूद जाएगी और फिर स्पेस का मिलिटराइजेशन और वेपनाइजेशन शुरू हो जाएगा। तो पिक्चर क्लियर हो गई आपको। वैसे ही हमारी जी सेट सैटेलाइट्स भी है, इनसेट सैटेलाइट्स भी है, कार कार्टोसेट भी, रिसोर्स सेट भी है, नेविगेशन सैटेलाइट्स है। इन सब सैटेलाइट्स की सुरक्षा करना हमारी ही जिम्मेदारी है। हम थ्रेट को पहचान सकें कि हाँ हमारे ऊपर अटैक भी हो रहा है। तो इसके लिए प्रीलिम्स के लिए मैं बहुत ज़्यादा आपको इसमें कंटेंट दे रहा हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ सुनो, प्रोजेक्ट नेत्र सुना होगा आपने, ISRO ने नया इनिशिएटिव लॉन्च किया प्रोजेक्ट नेत्र। ये इसी में ही था, Space Situational Awareness के अंदर ही ये चीज़ थी। इसके अंदर प्रोजेक्ट नेत्रा के, नेत्र का मतलब क्या होता है? आंख। तो आंख का मतलब क्या सिग्निफाई करता है यहाँ पे? आंख, ऑब्जर्वेशन। फुल फॉर्म सुनो, network for space object tracking and analysis. ठीक है, तो स्पेस ऑब्जेक्ट ट्रैकिंग यानी कहाँ की बात हो गई? Space Situational Awareness की बात हो गई कि हम किसी स्पेस ऑब्जेक्ट को ट्रैक कर रहे हैं। हम लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर सैटेलाइट्स को ट्रैक करेंगे ताकि एक दूसरे से टकरा ना जाए या कोई आके अटैक ना कर दें। तो ISRO इस प्रोसेस में है कि हम इतनी सारी ऑब्जर्वेशन फैसिलिटीज़ वैसे भी डालने वाले हैं और हम रडार, टेलीस्कोप हर जगह डाल रहे हैं ताकि 10 सेंटीमीटर तक भी छोटा सा छोटा हम ऑब्जेक्ट ट्रैक कर पाएँ। इतना स्पेसिफिक कैपेबिलिटीज़ हमारे पास आ जाए कि हम space debris को ट्रैक कर सकें, वार्निंग दे सकें दुनिया को, और हो सके तो उस space debris को अटैक करके, जैसे मान लो कोई बहुत बड़ा कचरा space debris आ रहा है। space debris होता क्या है, जो सैटेलाइट्स टूट गई है उसका कुछ कचरा या जो यूजलेस हो गया वो वो ऑर्बिट में घूमता रहता है, तो दूसरी सैटेलाइट्स होती है उनको नुकसान पहुंचाता है। तो हम क्या कर सकते हैं, जैसे हमने मिसाइल शक्ति में मिसाइल से अटैक किया ना, तो उस मिसाइल से हम उस space debris को वापस अटैक कर सकते हैं, तो जो बहुत बड़ा टुकड़ा होगा वो छोटे छोटे टुकड़ों में बदल जाएगा और वो इतना नुकसान नहीं पहुंचा जाएगा। तो ये ना, नेत्रा की मदद से, प्रोजेक्ट नेत्रा की मदद से हमने ISRO में जो है ये कैपेबिलिटीज अब हम डेवलप करेंगे ताकि हम ट्रैक कर सकते हैं स्पेस ऑब्जेक्ट को, space debris को ट्रैक कर सके। तो नेत्रा, एंटीसेट मिसाइल टेस्ट जिसको मिशन शक्ति भी कहते हैं, ये बिल्कुल सबूत है। और Space Situational Awareness के लिए डिपार्टमेंट डालना, डायरेक्टरेट डालना, ये चार चीज़ें एक सबूत है अपने आप में कि इंडिया की इस ऐसे ऐसे कैपेबिलिटीज अब बढ़ती जा रही है। और ये तो हमने, मैंने, मैंने तो आपको मतलब एक बड़ी बड़ी चीज़ें बताई, छोटी छोटी चीज़ें अगर मैं बताऊं आपको जो डेवलपमेंट में, तो हमने लद्दाख में लॉन्ग रेंज टेलीस्कोप डाला है ISRO ने, नॉर्थ ईस्ट में रडार डाला है और मल्टी ऑब्जेक्ट ट्रैकिंग रडार डाला है श्रीहरिकोटा साउदर्न इंडिया में। तो ये सब चीज़ें हम कर रहे हैं ताकि ज़मीन पर रहकर भी हम चीज़ों को, ऑब्जर्वेटरीज भी हम डाल रहे हैं बेंगलुरु, पुणे, माउंट आबू, नैनीताल, इन सब में, ताकि हम space debris को अप्रोक्सीमेटली, आ, मतलब आप कह सकते हो कि बिल्कुल रियल टाइम डाटा हमारे पास आए और हम उसको ट्रैक कर पाएँ, हम ये देख सकें कि क्या हमारी जब सैटेलाइट लॉन्च होने वाली है तो space debris सामने आएगा। तो इसके लिए हमने कई ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलके भी हमने ऐसे ऐसे कैपेबिलिटीज़ डेवलप करने की कोशिश की। तो अभी तो लिमिटेड है, लेकिन धीरे धीरे यूएस के साथ बढ़ती चली जाएगी। जापान के साथ भी मिलकर हम कर सकते हैं कवरेज, जापान के पास भी बेहतर कवरेज है, फ्रांस के पास भी बेहतर कवरेज है। तो अभी जो हमारी एस्ट्रोनॉमर कम्युनिटी है वो भी इसका एडवांटेज ले सकती है, उसके पास भी काफ़ी ज़्यादा कैपेबिलिटीज़ फिर आ जाएगी। तो लेट हो सकते हैं, लेकिन फिर भी हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट कदम एसएसए डायरेक्टरेट को एस्टेब्लिश करने में उठाया है। सेल्फ सफिशिएंसी हमें को हमें मिलेगी, अब हम किसी पे डिपेंड नहीं रहेंगे। अब तक हम नासा की नोराड पे डिपेंड थे कि कैसे ना कैसे कोई डाटा मिले, और वो भी रियल टाइम और फुल नहीं मिलता था। लेकिन अब हम जो है यूएस के साथ कोलेब्रेशन करके खुद का डिपार्टमेंट है ही, खुद का डायरेक्टरेट है ही, एंटीसेट हमने किया है, प्रोजेक्ट नेत्रा चल रहा है, तो प्रोजेक्ट नेत्र चल ही रहा है, तो हम अपने स्पेस एनवायरनमेंट को खुद से भी एक बार हम अच्छे से एक्सपीरियंस ले लें उनके साथ, तो ट्रैक कर सकते हैं, मॉनिटर कर सकते हैं। इंडिया को स्पेस, स्पेस में रिस्पॉन्सिबल स्टेक होल्डर भी बता सकते हैं। इंडो पैसिफिक में तो हम, इंडियन ओशन में तो रिस्पॉन्सिबल स्टेक होल्डर हम आए हैं ही, और अब स्पेस में भी हम धीरे धीरे आ सकते हैं। पर ये बेबी स्टेप्स है, अभी ये कहना थोड़ा प्री मैच्योर होगा क्योंकि अभी बहुत चैलेंजिंग प्रॉब्लम है ना यार। देखो हमको ना बहुत नई नई एप्लीकेशन डेवलप करनी पड़ती है, इतना ना आसान नहीं होता है। इसको पूरी तरीके से नई नई चीज़ें चाहिए होती हैं, सैटेलाइट सर्विसिंग चाहिए होती है, रिफ्यूलिंग चाहिए होती है, इंस्पेक्शन करना पड़ता है, और बहुत सारी नई नई टेक्नोलॉजी लानी पड़ती है। और काफ़ी ज़्यादा देखो ऐसा है कि स्मॉल, स्मॉल सैटेलाइट कॉन्स्टलेशन बढ़ते जा रहे हैं दुनिया में। जो प्राइवेट कंपनीज़ हैं, स्पेस एक्स देख लो, अभी हमने भी धीरे धीरे अब लिबरलाइज कर दिया स्पेस एनवायरनमेंट को, इंडिया के अंदर प्राइवेट कंपनीज को अब छूट दे दी। तो धीरे धीरे जितनी सैटेलाइट्स बढ़ेंगी, कॉन्स्टलेशन बढ़ेगा, उतना space debris बढ़ेगा, तो उतना ही मुश्किल हो जाएगा इनको ट्रैक करना, और उतना ही मुश्किल हो जाएगा इसमें एनिमी नेशन की सैटेलाइट को ट्रैक करना। तो इसीलिए चैलेंजेस भी बढ़ते जा रहे हैं और Space Situational Awareness के जो स्टेप्स हैं वो भी हमें बढ़ाने पड़ेंगे। तो इसलिए एक ज़रूरत है ये। हमको मज़ा नहीं आता यूएस के साथ चलो स्पेस में अब खेलने चले जाते हैं मिसाइल को डिस्ट्रॉय, सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय करने में, नहीं। This is a necessity that we have to collaborate and now this is a good starting point. India US का जो कोलेबोरेशन है एसएसए में काफ़ी स्टार्टिंग पॉइंट है और हम जापान, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के साथ मिलकर कर सकते हैं। ऐसा नहीं है स्पेस में भी क्वाड बना दे जाके हम, लेकिन फ्रांस और, और कंट्रीज़ को मिलके ये कर सकते हैं। तो गाइज आई होप आपको समझ में आया होगा, बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको बताई होगी। मेंस में भी आप इसका लिख सकते हैं, प्रीलिम्स के लिए भी आपको मैंने इसमें ज़रूरत चीज़ें, नेसेसिटी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें वो बता दिया। धन्यवाद, गुड बाय।